आज के आधुनिक दौर में हर वेक्ति भाग दौर भरा जीवन जी रहा है जिसमें वे अपने स्वास्त के लिए ही समय नहीं निकाल पाता अपने स्वास्त को वे इस हद तक नजर अन्दास कर देता है जिसके फल सरूप वे कई गंभीर ब्रोगों से गरसित हो जाता है और फिर इलाज के कई असफल परयासों के बाद निराश हो जाता है लेकिन यही उसके काम में आ सकती है नैचरोपैथी यानि प्राकर्तिक चिकित्सा की प्राचीन चिकित्सा पद्दती जो वेक्ति की बिमारी को जड़ से नश्ट कर उसे फिर से स्वास्थे प्रदान करती है नैचरोपैथी में कई तरह की सिद्ध पद्दतियां हैं जिनका प्रयोग वेक्ति की बिमारी के अनुसार किया जाता है पोटली मसाज पोटली मसाज एक प्राचीन आयुर्वेदिक थरपी है जिसमें आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को एक पोटली में बांद कर उसका उपियोग शरीर के रोक प्रभावित क्षेत्र को फिर से जीवन्त करने, शिथिल करने और पोशन देने के लिए किया जाता है जब इन पोटलीओं को शरीर पर रखा जाता है तो इनका शरीर पर चिकित्सिय प्रभाव पड़ता है पोटलीओं में ताजा और सूखी दोनों ही तरह की आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का चैन होता है जिने आपके आयोविदिक विधान और उस समस्या के आधार पर सावधानी से चुना जाता है जिसके लिए आपका इलाज किया जा रहा है इन जड़ी बूटियों को एक मलमल के कपड़े में लपेट कर गीली मसाज के लिए गरम औशिधिये तेल में और सूखी मसाज के लिए रेत या हर्बल पाउडर में डूबोय जाता है और फिर शरीर को ठीक करने में मदद करने वाले विशिष्ट दबाव बिंदों पर मालिश की जाती है गरम पोटलियां पोरे शरीर के विशिष्ट भागों की मालिश के माध्यम से शरीर में पसीना बनाती है जो की पोटली में जड़े बूटियों की उपस्थिती के करण उत्पन होता है पोटली मसाज के लाव नियमित तौर पर पोटली मसाज करने से जोडों के दर्द, सिरदर्द और मास्पेश्यों के दर्द से रहत पाई जा सकती है नियमित तौर पर पोटली मसाज करने से तनाव, डिप्रेशन और अनिद्रा की समस्या में भी रहत मिल सकती है तनाफ से जूज रहे लोगों को शाम के समय पोटली मसाज करवाने की सलह दी जाती है पेट में बनने वाली कप्स, सूजन और दर्द से रहा दिलाने में भी पोटली मसाज काफी फायदेमंद साबित हो सकती है पोटली मसाज रखपरी संचनन को प्रत्चोहित करने में भी मदद करती है जो तेजी से रिकवरी देती है और साथ ही त्वचा को स्वस्थ मनाती है सिंगी चिकित्सा सिंगी चिकित्सा एक ऐसी प्राचीन आयुडवेदिक चिकित्सा पद्धती है जिसके जरीए शरीर के किसी भी अंग में हो रहे दर्द से हमेशा के लिए आराम मिल जाता है सिंगी चिकित्सा रिशिमुनों द्वारा रोक से मुक्ति दिलाने की प्राचीन पद्धियों में से एक मानी जाती है इस चिकित्सा पद्धि में सिंगों का उपियोग कर शरीर पर दवाब डाल कर उपचार किया जाता है ये चिगिच्सा पुराने से पुराने दर्द को भी केवल मिंटों में इस तरह हर लेती है, मानू जिसे दर्द कभी था ही नहीं इस चिगिच्सा का मूल उद्देश है शरीर की उर्जा स्तर को संतुलित करना है इस चिगिज़ा के नुसार शरीर में उर्जा के तीन मुख्य प्रकार होते हैं वात, पित और कफ। सिंगी चिगिज़ा द्वारा इन तीनों प्रकार की उर्जाओं को संतुलित किया जाता है और इससे शरीर के अनुचित दबाव और ब्लॉकेज को दूर करने में मदद मिलती है मांसिक तनाव को कम करती है नीन की समस्या को दूर करती है मासपेश्यों के दर्द को कम करती है शरीर कूर्जा को बढ़ाती है और इम्म्यून सिस्टम को सुधारती है जोंक चिकित्सा खून चूसने वाली जोंक के स्माध्यम से बिमारी का किया जाने वाला उपचार है जोंक चिकित्सा में उपयोग की जाने वाली जोंक विशे शुरूप से उपचार करके चुनी गई होती है औश्यधिये जोंक में दातों की छोटी पंक्तियों के साथ तीन जबड़े होते हैं वे अपने दातों से किसी विक्ति की त्वच्चा को भेधती हैं और अपनी लार के माध्यम से शरीर में ठकका रोधी डालती है जोग चिकित्सा के माध्यम से रोगी के शरीर से एक बार में 20-45 मिनट के लिए रक्त निकानने की प्रक्रिया की जाती है ऐसी कई स्थितिया हैं जिनमें जोग चिकित्सा का उपयोग किया जा सकता है जोग चिकित्सा के लाब जोक चिकित्सा से उन लोगों को लाब पहुच सकता है जो मधुमे के दुश्परभावों के करण अंग विच्छेदन का जोखिम उठाते हैं जिन लोगों के धिर्देरों का निदान किया गया हो और जो कॉस्मेटिक सर्जरी के दौरान अपने कुछ कोमल उतकों के नुकसान का जोखिम उठाते हैं रक्त के ठक्कों के जमने और वेरिकोस नसों के इलाज के लिए भी जोक चिकित्सा की सलहा दी जाती है मन जाता है कि जोक रक्त परिसंच्रन को बढ़ाने और रक्त के ठक्कों को तोड़ने में प्रभावी होता है संस्कृत में कटी कार्थ है पीठ का निचला हिस्सा और बस्ती कार्थ है किसी चीज को अंदर बनाए रखना कटी बस्ती एक सुखदायक आयुर्वेदिक उपचार है जहां दर्ध, जकडन और सूजन से रहत पाने के लिए गर्म हर्बल तेल को विधिवत तरीके से पीठ के निचले हिस्से पर रखा जाता है कटी बस्ती में उपचार के लाब हर्बल तेल से मिलते हैं तेल की गर्माहट और दबाव, मासपेशियों, सनायू तथा अस्ती बंधनों में समावेश कर एंठन में आराम देता है और दर्ध तथा जकडन को कम करता है चोट और दर्धनाक स्थिती के लिए कई परकार के हर्बल तेल मौझूद हैं जिन्हें रोकी स्थिती के अनुसार चुना जाता है कटी बस्ती के लाब कटी बस्ती का प्रयोग पीठ के निचले हिस्से और अंगों में दर्ध को शांत करता है पीट के निचले हिस्से को मजबूत करता है, नसो को आराम देता है और पीट के निचले हिस्से में रक्त की कमी को पूरा करता है सोनबाथ सोनबात एक पारंपरिक चिकित्सा है जिसमें भाप और उच्च गर्मी के माध्यम से विक्ति की शरीर में पसीन उत्पन होता है जिसके प्रभाव से हृदे स्वास्थ में सुधार होता है और साथी विशाक्त पदार्थ शरीर से बाहर निकलते हैं विशेश रूप से शिथिलता और हृदे स्वास्थ में सुधार के लिए सोना स्नान की सला दी जाती है सोना का तापान 158 और 212 फिरनहाइट के बीच रखा जाता है इस तापान को शुश्क गर्मी माना जाता है इस थेरपी के अनुसार माना जाता है कि सोना बात के कमरे में अपेक्षित नमी लगभग 10 परतीशत से 20 परतीशत के बीच रहनी चाहिए बहुत से लोग विश्राम और सामानने स्वास्ते के लिए सोना बात का इस्तिमाल करते हैं लेकिन विश्यशग्यों का मानना है कि सोना बात इसके अलावा कई लाप परदान कर सकती है जैसे गठिया में लाप, अत्यंत थकावट को दूर करना, शीत लक्षनों को दूर करना, मास पेश्यों के दर्द में अराम, सौराइसिस मिराहत, तनाव से मुक्ति लेकिन अराम, सौराइसिस मिराहत, अराम, सौराइसिस मिराहत, तनाव से मुक्ति